अहिंसा एवं करुणा के अवतार श्रमण भगवान महावीर के पावन पुनीत चरणों में सादर कोटि कोटि वंदन अभिनंदन। ध्यान योगी युग प्रधानाचार्य पूज्य श्री शिव मुनि जी महाराज साहब, संघ गौरव उपप्रवर्तक परम सेवा भावी पूज्य गुरुदेव श्री प्रेम सुख जी महाराज के पावन पुनीत चरणों में सादर कोटि कोटि वंदन अभिनंदन। आदरणीय मुनिवृंद, उपस्थित धर्म प्रेमी बंधुओं, माताओं एवं बहनों, पिछले कुछ दिनों से आप लोगों ने प्रसंगवशात श्रीपाल और मैना सुंदरी का चारित्र सुना, जिसका समापन कल हो गया था। इस चारित्र से पूर्व आप सबको स्मरण होगा, ग्यारहवीं शताब्दी के महान आचार्य आचार्य हेमचंद्र सूरी जी के द्वारा प्रारूपित योग शास्त्र के अंदर उन्होंने गृहस्थ में निवास करने वाले गृहस्थी लोगों के लिए 35 प्रकार के मार्गानुसारी बोल बतलाए हैं। उन बोलों की चर्चा आपके सामने चल रही थी। ये बोल जीवन को अनुशासित और व्यवस्थित करने के बोल हैं। इनका आचरण मानव समाज की शुद्धि को बढ़ाने में सहायक बनता है। जो अच्छा आचरण करते हैं उनका जीवन अच्छा ही बनता है। वो लोगों के आदर्श बनते हैं, लोगों को स्वतः अपने आचरण के द्वारा प्रेरणा देने में सक्षम बनते हैं। तो ऐसे सुंदर आचरण के लिए छोटे-छोटे सूत्रों की चर्चा आपके समक्ष चल रही है। आप में से कईयों को स्मरण होगा कि हमने अपना विषय जो बीच में छोड़ दिया था वो था कृत संग सदाचारही। कृत संग सदाचारही। आचार्य हेमचंद्र सूरी कहते हैं, गृहस्थ में निवास करने वाले गृहस्थी व्यक्ति को सदाचारी लोगों की संगति करनी चाहिए। भले सज्जन अच्छे साधु लोगों की संगति उसे करनी चाहिए। और अच्छी संगति करते हैं तो उससे सुंदर अच्छे वातावरण का निर्माण होता है और व्यक्ति का स्वयं का जीवन शुद्ध बनता है, निर्मल बनता है, अच्छा बनता है, विश्वसनीय बनता है। बहुत चीजों के अंदर सुधार होते हैं। और हमने अपनी बात इस प्रसंग को जो छोड़ी थी, संत कबीर जी का एक दोहा है जो उन्होंने कहा है, बड़ा सुंदर है, प्रेरणादायी है। और एक यही दोहा नहीं, कबीर वाणी, ऐसा लगता है कि भगवान महावीर की वाणी के इर्द गिर्द है और भगवान महावीर की वाणी का शायद अक्स फैलते फैलते वहां तक पहुंचा हो। हमारे एक साध्वी जी हैं, जिन्होंने पीएचडी का जो अपना विषय लिया, डॉक्टरेट का जो विषय लिया, भगवान महावीर और कबीर इनकी वाणी का तुलनात्मक अध्ययन करके उन्होंने अपनी थीसिस लिखी। और वह साध्वी श्रमण संघ की साध्वी डॉक्टर मंजू श्री जी महाराज जो आजकल पूना में स्थिर वास कर रही हैं। तो कबीर की वाणी और महावीर की वाणी कितनी कहां कैसे मैच खाती है, और जड़ चेतन का भेद जो महावीर स्वामी जी ने बतलाया वो कबीर भी कह गए। और बहुत सारी रूढ़ परंपराओं को तोड़ने की बात कबीर ने कही, भगवान महावीर ने उससे पहले कह दी। तो कहने का मतलब कबीर जो है जीवन की सच्चाइयों को उजागर करते हैं भगवान महावीर की तरह। तो कहते हैं कबीरा संगति साध की जो गंधी का वास, जो कछु गंधी दे नहीं तो भी वास सुवास। वो कहते हैं कि संगत का प्रभाव व्यक्ति के जीवन में ऐसा ही है कि किसी व्यक्ति को सेंट, खुशबू और अनेक तरह के ऐसे खुशबू वाले पदार्थ खरीदने के लिए वो गंधी के यहाँ गया नहीं है, केवल वैसे ही गया है, भाव ताव पूछने गया है या मिलने के लिए गया, दो घड़ी उसकी दुकान में खड़ा होकर के आया है, तो बिन खरीदे भी उसके शरीर के इर्द गिर्द खुशबू मंडरानी प्रारंभ हो जाती है, खुशबू का एहसास होता है। तो कहते हैं कि देखो उसने कुछ किया नहीं, लेकिन पास में गए तो खुशबू का प्रभाव उसके जीवन में आ गया है। तो कहने का मतलब कि हम भले सज्जन लोगों के बीच में, भद्र लोगों की संगति में बैठते हैं तो धीरे धीरे खुशबू प्रभाव उनका हमारे जीवन पर भी आना प्रारंभ हो जाता है। हमारे पास बहुत साल पहले एक भाई हमारी सेवा में थे जो कि बिहार के थे। कई साल तक हमारे यहाँ पर सेवा का काम किया, बिहार में सहयोग देते थे। तो स्कूल की शिक्षा बहुत ज्यादा नहीं थी, लेकिन उसने ये कहा, महाराज कदाचित मैं आप लोगों के यहाँ इतने साल नहीं रहता तो शायद मेरे जीवन में कुछ ना कुछ दूषण पैदा हो जाते, मेरी सोच बड़ी विपरीत और नेगेटिव हो जाती। लेकिन आपके यहाँ चाहे वो प्रवचन है, चाहे मैं खाली समय में कुछ पत्र पत्रिकाएं धार्मिक पढ़ लेता हूं वो है, और आपके पास आने वाले लोगों को देखता हूं, उनकी कुछ कुछ बातें कान में पड़ती हैं, तो मेरे जीवन में कई तरह के सकारात्मक परिवर्तन आए हैं। तो क्या है? ये संगत का प्रभाव है। एक व्यक्ति को मैंने देखा, जिसका स्वभाव बड़ा प्रतिक्रियात्मक था, गुस्सेल था, तुरंत रिएक्शन देने वाला था, वो भी हमारे पास कुछ साल सेवा में रहा, फिर वो चले गए। लेकिन उसने ये महसूस किया और कहा भी कि पहले मेरे को तुरंत गुस्सा आता था, लेकिन अब मेरे अंदर गुस्सा तेजी से और जल्दी नहीं आता। कोई बहुत ज्यादा ऐसा टेढ़ा मेढ़ा प्रसंग हो तो बात जुदा है, लेकिन जल्दी से गुस्सा नहीं आता। तो वातावरण का, संगत का, लोगों की संगति कैसी है, इसका प्रभाव जो है जीवन के ऊपर आता ही आता है। भारतीय नीति शास्त्र के अंदर मनुष्य के आचार व्यवहार के बड़े तत्व फैले पड़े हैं, बस पढ़ने वालों की आवश्यकता है। आज की शिक्षा पद्धति ने बच्चों की इंग्लिश अच्छी बनाने का परिणाम ये निकला, भारत में जो अमूल्य रतन संस्कृत, प्राकृत, पाली आदि भाषाओं में है, पुराने विद्वानों के लिखे हुए, आश्चर्यचकित हो जाएंगे। और सौ सौ दो दो सौ साल पहले वो विदेशी विद्वान हमारे देश में आए, उन ग्रंथों को लेकर के गए, बाद में उनके विचारकों ने उन उन देशों के अंदर उनको पढ़कर के अपने विचार बनाने प्रारंभ कर दिए। और है क्या मूल स्रोत महापुरुषों के वचन ही तो हैं, उनके आधार पर जो अगले नए विद्वान आते हैं, पढ़ के थोड़ा मनन चिंतन करके अपनी नई कोटेशन, नए नीति वाक्य बनाने प्रारंभ कर देते हैं। तो इस प्रकार की एक श्रृंखला चलती है। प्राचीन आचार्यों की परंपरा में एक आचार्य हुए, आचार्य बृहस्पति। तो आचार्य बृहस्पति संगत के बारे में कहते हैं, कुलीन यानी खानदानी, कुलीन खानदानी और सभ्य व्यक्तियों के साथ संपर्क रखना चाहिए। पंडित और विद्वानों के साथ मित्रता और अपने स्वजाति बंधुओं के साथ जो है हमें बैठना चाहिए। भाई बरादरी के साथ मेलजोल को बढ़ाना चाहिए। ये सभी विपत्ति में सहयोगी होते हैं। कितनी सुंदर व्यवहारिक और सारगर्भित बात जो है आचार्य बृहस्पति ने कह दी कि भाई कुलीन खानदानी लोगों के और सभ्य लोगों के बीच में बैठोगे तो आपका अच्छा ही अच्छा होगा, आपका वातावरण चेंज होता चला जाएगा, आपको बड़ा अच्छा फील होगा। आप किसी क्लब में किसी जगह पर चार छह विद्वान बैठते हैं, डिस्कस करते हैं, तो वहां की जो आसपास के नौकर सेवक कर्मचारी वो भी कुछ कुछ शब्द कान में पढ़ के उनका ही वातावरण चेंज होना शुरू हो जाता है। तो इन चीजों का फर्क है। फिर कहते हैं पंडित और विद्वानों के साथ मित्रता करो। पंडित का मतलब केवल ब्राह्मण से नहीं है, पंडित का मतलब ज्ञानी।
ज्ञानी विद्वानों की संगति में रहने से, उनकी मित्रता करने से और स्वजाति बंधुओं के भाई बरादरी के बीच बैठने से। अब मान लो आप अपने आप को बहुत बड़ा विद्वान, ज्ञानी, और या मान लो आप अपनी अकड़ में, अहंकार में रहते हैं, अपने समाज से मेल जोल नहीं बनाते हैं, कोई तालमेल नहीं बनाते हैं, तो परिणाम क्या होगा? आप कल को विपत्ति में आए, कोई आपका साथ देने वाला नहीं होगा। कोई आपको मारपीट के चला गया तो आपके साथ दो लोग खड़े रहने वाले नहीं हैं। आप कल को सीरियस बीमार हो गए, कोई हॉस्पिटल ले जाने वाला नहीं है। आप किसी और मुसीबत में फंस गए हैं, कोई सलाह लेनी है तो कोई नहीं है आपका साथ निभाने वाला। आपका बेटा बेटी जवान हो गए, कोई आपको रिश्ता बतलाने वाला नहीं है। तो सिंपल से लाभ हैं जो समाज में प्राप्त होते हैं। आप समाज के साथ, लोगों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ, अपने समुदाय के साथ बैठने की भावना रखनी चाहिए। ये सभी लोग जो मैंने आपको बतलाया है, ये विपत्ति में सहयोग देने वाले होते हैं। आपके पास एक बहुत कीमती कपड़ा है और कीमती कपड़ा आपने पहन रखा, उसे खून का दाग लग जाए, पान की पीक लग जाए, कोई तेल घी लग जाए, तो आपका कपड़ा खराब हो जाता है। तो हमें सोचना चाहिए भी कपड़ा तो किसी केमिकल के उस दाग को जो है किसी केमिकल के प्रभाव से आप कदाचित दूर भी कर लें, लेकिन आपके जीवन, आपके व्यक्तित्व के ऊपर यदि कोई दाग धब्बा लगा है तो बड़ा चिंता का विषय होना ही चाहिए। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते, तुलसीदास गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा। तो वो कहते हैं कि जो गगन में, आकाश में धूल के कण चढ़ जाते हैं, क्यों चढ़े? हवा की संगत की वजह चढ़े। हवा ने उनको अपने सिर पे बैठा के आकाश में पहुंचा दिया। तो कहने का मतलब है कि हालांकि ये गगन में धूल के कण चढ़ तो जाते हैं, लेकिन घातक तो होते ही हैं स्वास्थ्य के लिए। लेकिन यहाँ वो बात नहीं कही जा रही जो वैज्ञानिक बात है। बात है जिस धूल के कण की कीमत नहीं थी, जो आपके पांव में रोंदी जा रही थी, लेकिन हवा का संयोग मिला और वह आकाश मंडल में ऊपर जो है चढ़ जाती है। अब देखिए अर्जुन माली का जीवन कैसा था, भगवान महावीर की संगत में आए, सुधार हो गया। हरिकेशी चांडाल का जीवन कैसा था, भगवान महावीर की संगति में आए, सुधार हो गया। रत्नाकर डाकू का जीवन बदल करके महर्षि वाल्मीकि बन गए, संगत के प्रभाव से हुए। और ऐसे ही और उपमा दूं, एक अच्छी क्वालिटी का पत्थर कहीं रास्ते में पड़ा है, लोगों की ठोकर उस पर लगती है, लोग भी घायल होते हैं और इस तरह से वो पत्थर पड़ा है, किसी ने ध्यान नहीं दिया। कोई अच्छा कारीगर, शिल्पकार, मूर्तिकार की निगाह पड़ती है कि देखो कितना मजबूत, कितना अच्छा, कितना कलरफुल ये जो है पत्थर है, और वो उसको उठा के अपनी कार्यशाला में ले जाता है, छैनी हथौड़ा लेकर के उसको तराशना प्रारंभ करता है। परिणाम क्या निकलता है? एक दिन सुंदर मूर्ति का निर्माण हो जाता है। और जो सुंदर मूर्ति का निर्माण होने के पश्चात उसको कहीं मंदिर में प्रतिष्ठित कर दिया जाता है तो हजारों हजारों लोग श्रद्धा लेकर के उसको नमन करना प्रारंभ कर देते हैं। क्यों हुआ ऐसा? इसलिए वो पत्थर पूजनीय बन गया कि शिल्पकार ने उसको मूर्त दे दी, एक शेप दे दी, एक सकल सूरत बना दी, किसी भी देवी देवता की बना दी, लेकिन बना दी। बनाने के बाद वह पत्थर जो अनघड़ था, संस्कारित नहीं था, ठोकरें खा रहा था, लोग हो सकता है यदा कदा पेशाब कर देते हों, लेकिन आज वो एक पवित्र रूप लेकर के प्रतिष्ठित हो गया। क्यों? शिल्पकार ने उसके हाथ की संगत का प्रभाव देखिए कि उसके जीवन में कितना चेंज आ जाता है। बरसात होती है, पानी पड़ता है, लोग अपने अपने तरीके से उसका लाभ लेते हैं। पानी की बूंद, आप यूं कहें बरसात की बूंद किसी कढ़ाई या तवे पर गिरे तो क्या होगा? पल भर में वो एकदम से उसका अस्तित्व समाप्त हुआ, भाप बनकर के बूंद उड़ जाती है, क्योंकि तवा गर्म है। सांप के मुंह में वो बूंद गिर जाए तो जहर बन जाती है, और सीप के मुंह में गिरे तो मोती बन जाती है, और गुलाब के ऊपर वो ओस की बूंद गिरे तो वो प्रातः काल भ्रमण करने के लिए वॉक पर जाने वाले लोगों को वो चमकती हुई बूंद बड़ी प्यारी लगती है, और वो बूंद खुशबू से सरो, सरोवर हो जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि संगत का प्रभाव है। एक ही चीज, एक ही पानी की बूंद अलग अलग स्थानों पर अपना कैसा कैसा प्रभाव छोड़ती है। एक 18 साल, 20 साल, 22 साल का नौजवान लड़का रोजाना किसी शराबी के पास बैठे, सिगरेट फूंकने वाले के पास बैठे, अश्लीलता की चर्चा करने वाले के पास बैठे, तो परिणाम क्या निकलता है? उसके जीवन के अंदर क्या होता है? बुराइयां धीरे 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 अपना प्रभाव जमाना प्रारंभ कर देती है और जीवन बुराई की तरफ भागना प्रारंभ हो जाता है। मैं देखता हूं कि हमारे जैन परिवारों के बहुत से माता पिता अपने बेटा बेटी को बाहर पढ़ने के लिए भेजते तो हैं कि जब दुनिया जा रही तो हमारे बच्चे पीछे क्यों रहे, ये स्वाभाविक बात है, भेजते हैं, लेकिन इस बात के लिए बड़े चिंतित रहते हैं कि महाराज बच्चा बाहर प्रदेश में या विदेश में पढ़ने जा रहा है, हाथ से ना निकल जाए, बिगड़ ना जाए, कोई गलत संगत ना मिल जाए, तो साधु साध्वियों से जो है कुछ संकल्प करवा के भेजते हैं, उनको कुछ प्रेरित संबोधित करवा करके भेजते हैं कि भाई बाहर जाओगे थोड़ा सा ध्यान रखना, संगत अच्छी करना। और ये देखा गया है 40, 50, 60 बच्चों की क्लास के अंदर कुछ बड़े सिंसियर बच्चे होते हैं, गंभीर होते हैं, जो माता पिता की भावनाओं को पूरा करने के लिए रात दिन एक कर देते हैं, मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं, अपने कोर्स की किताबों पर ध्यान रखते हैं। एक मीडियम से होते हैं, थोड़े अच्छे थोड़े बुरे से, और कुछ बिल्कुल शातिर दिमाग के बड़े गंदी प्रवृत्ति के होते हैं, उद्दंड होते हैं। कदाचित कोई उनकी संगत में लग जाए तो उसके जीवन में बिगाड़ का वातावरण बढ़ता चला जाता है और अनेक तरह के दुर्व्यसन उनके जीवन में प्रवेश कर जाते हैं। हालांकि हॉस्टल में रहना, बाहर पढ़ने को ये मानते हैं कि भाई व्यक्तित्व मैच्योर होता है और सबकी साइकोलॉजी देखने का मौका मिलता है और हमारे जीवन में हम जो है एक संतुलित व्यक्तित्व के धनी बनते हैं। ये सब बातें ठीक होते हुए भी खतरा तो है। संगत यदि गलत है तो बहुत सारे बच्चे बहुत गलत रास्ते पर चल जाते हैं और माता पिता को बड़ा शोक लगता है कि हमारा बच्चा बिगड़ गया। विभिन्न प्रकार के नशा करते हैं। आप देखेंगे आजकल एक शब्द बड़ा पॉपुलर हो गया, लोगों के जबान पे चढ़ गया। अब जिसको हिंदी में सामूहिक बलात्कार कहते थे उसको गैंग रेप बोलते हैं। अब गैंग रेप में ज्यादातर कोई 60 साल के बूढ़े थोड़ी ना होते, तकरीबन 17-18 साल से लेके 28 साल तक के चंचल बुद्धि वाले और चंचल मनोवृत्ति वाले, जिन्होंने जिंदगी का भी बहुत बड़ा अनुभव नहीं लिया है, वो ऐसे कांड में शामिल देखे जाते हैं। अभी मैच्योर हुए नहीं, गंभीरता है नहीं, केवल वासना का भूत सवार है। और वो भी इसलिए कि सिंगल अकेला हिम्मत नहीं करता, चार छह मिल के हिम्मत कर लेते हैं, क्योंकि उनको साहस आ जाता है, हम एक दूसरे का साथ दे रहे हैं, हमारी टीम में जो होगा देखी जाएगी। तो जवानी के जोश में ऐसे गलत काम जो है वो कर गुजरते हैं। कई बार बड़े एजुकेटेड भी कर लेते हैं, कई बार अनपढ़ गंवार भी कर लेते हैं। तो इस प्रकार संगत का प्रभाव व्यक्ति के जीवन में पड़ता है। एक राजा शिकार खेलने के लिए निकला, साथ में दो चार उसके विश्वस्त लोग थे, और शिकार खेलते खेलते सब जो जंगल के अंदर, गहन जंगल था, अपनी अपनी राहें भूल गए। कोई दाएं कोई बाएं, कोई इधर कोई उधर भटक गए। राजा भी भटक गया, राजा अकेला पड़ गया। राजा जंगल में आगे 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 बढ़ता गया और ये भी सोच रहा कोई शिकार मिले, साथी मिल जाएंगे शायद आगे चल करके।
अब राजमार्ग तो है नहीं वहां पर कि राजमार्ग पे सीधा जाएं, माइलस्टोन की नॉलेज आपको है कि कितना किलोमीटर हमारा शहर रह गया, नहीं तो जंगल तो टेढ़े मेढ़े ऐसे होते हैं। तो वो राजा आगे आगे बढ़ता गया। आगे उसने क्या देखा कि एक हल्की सी आबादी सी दिख रही है, झोपड़पट्टी सी दिख रही है। तो जैसे ही वो आगे बढ़ा तो राजा ने क्या देखा कि पेड़ के ऊपर एक पिंजरे में तोता लटका रखा है, यानी कि पिंजरा लटका रखा है, तोता उसमें है। और तोता राजा को देखते के साथ ही पाला हुआ तोता था, प्रशिक्षित तोता था, तो बार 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 तोता एक विचित्र आवाज निकाल रहा है अन्य लोगों को अलर्ट करने के लिए जो उसके वहां रहते हैं आसपास के लोग। वो तोता बार बार कहता है लुट्यताम वध्यताम लुट्यताम वध्यताम, ऐसी बोल रहा है, लूटो और वध कर दो, लूटो और वध कर दो। राजा ने भांप लिया कि ये तोता गलत संकेत कर रहा कि मेरे साथ अप्रिय घटना ना घट जाए। तो राजा वहां से तुरंत आगे बढ़ गया। वो आगे बढ़ गया और कुछ आगे निकल गया। आगे जाके क्या देखता है, एक बहुत गहरा वृक्ष है, बड़ा सघन वृक्ष है। सघन वृक्ष के नीचे एक छोटी सी सेफ सुरक्षित कुटिया है। कुटिया के बाहर एक प्रांगण जो कि लीप करके अच्छा सा बना रखा है। वहां एक ऋषि मुनि साधु त्यागी तपस्वी ध्यान मुद्रा में लीन है। तो वहां वो जाता है, लेकिन वहां भी एक तोता देखा। तो तोता देखते राजा को जो है एक विचित्र आवाज निकालने लगा और अच्छे सुंदर शब्दों में कह रहा है, स्वागतम सुस्वागतम स्वागतम सुस्वागतम। ऐसा बोलते हैं कि भी तोते को कोई शब्द बार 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 उच्चारित करे तो नकल करने लगता है और वैसा बोलने लगता है। हमें ऐसा आभास होता है कि अब वो फला फला शब्द जो है बोल रहा है। प्रशिक्षण का प्रभाव हो सकता है। तो इस प्रकार वो स्वागतम स्वागतम बोल रहा है। राजा चकराया, कमाल है। पीछे वाला तोता बोलता है लूटो मारो काटो, और ये बोलता है स्वागतम सुस्वागतम, ये क्या चक्कर है। खैर वो रुक गया कि एक ऋषि एक साधु की कुटिया है, साधु ध्यान में बैठे हैं, कोई बात नहीं मैं इंतजार करता हूं। वो बैठ जाता है। बैठने के बाद उनका ध्यान खुला, राजा की वेशभूषा देखी, परिचय पूछा। राजा ने परिचय बतलाया, आने का उद्देश्य बतलाया, शिकार के लिए निकला था, रास्ता भटक गया और आपके दर्शन हो गए। तो साधु ने कहा ठीक है। तो राजा ने अगला प्रश्न किया कि मेरे मन में एक शंका है यहां से कुछ दूरी पर एक तोता मिला और यहां भी एक तोता मिला। वहां का तोता मुझे देखते बोलता है वध्यताम लुट्यताम लुट्यताम वध्यताम, लूटो और वध कर दो, मार दो, बंधन में डाल दो। और आपका वाला तोता बोलता है स्वागतम सुस्वागतम। साधु मुस्कुरा के बोले, राजन इसमें कौन से भेद वाली बात है? अरे भाई, पीछे जो आप आबादी देख के आए वहां चोर लुटेरे डकैत रहते हैं, राहगीरों को लूटते हैं, इसलिए उनकी संगति में रह कर के उनका प्रशिक्षण कुछ ऐसा दिया गया। तोता तोता तो एक ही है, इनकी बरादरी तो एक ही है, लेकिन वहां संगत के प्रभाव से लूटने मारने की बात कर रहा था और मैं एक साधु हूं, मैंने इसको अच्छे अच्छे शब्द सिखाए, स्वागतम सुस्वागतम। तो स्वागतम सुस्वागतम का प्रभाव ये है कि ये आपको स्वागत देखते हुए स्वागत कर रहा है। राजा को समझ में आ गया, देखो संगत का कितना प्रभाव है। कई बार बच्चों के बोलने के मैनर्स को माता पिता समय रहते देख लेते हैं और माता पिता अपने बच्चों को समझाते हैं, आने वालों को जय जिनेंद्र बोलना है, आने वालों को प्रणाम बोलना है, नमस्कार बोलना है, दंडवत बोलना है, कैसे रेस्पेक्ट देनी है, तू कह के नहीं बोलना, आप कह के बोलना है। तो प्रशिक्षण का जीवन में प्रभाव होता है। और प्रशिक्षण ना हो तो पुलिस वाले, मिलिट्री वाले कहां से इतने एक तरीके से बन करके सामने आ जाएं। किसी वैरागी वैरागन नवदीक्षित को प्रशिक्षण ना मिले तो उसका जीवन टेढ़ा मेढ़ा। प्रशिक्षण मिल जाए तो एक अनुशासित जीवन बन जाए, अच्छा जीवन बन जाए। देने वाले अपना कर्तव्य निभाए और लेने वाला अपना कर्तव्य निभाए तो काम अच्छा हो जाता है। तो जीवन में संगत का प्रभाव जो है बड़ा अच्छा है और संगत का प्रभाव मनोवैज्ञानिक प्रभाव डालता है, एटमॉस्फेयर, वातावरण। आप किस कॉलोनी में रहते हैं, वहां किस वर्ग के लोग ज्यादा रहते हैं। आप पोश एरिया में रहते हैं तो आप अपने रिजर्व नेचर के हो गए कि अपने कोठी तक सीमित है, दूसरों के बीच में आप इंटरफेरेंस नहीं करते, अपने काम से काम रखते हैं, आपका कुछ स्वभाव धीरे धीरे ऐसा बन जाता है। और किसी जय जय कॉलोनी में रहते, जय जय कॉलोनी का मतलब है झुग्गी झोपड़ी कॉलोनी, तो वहां जहां एक टीम वर्क दिखाई देता है, मेलजुल दिखाई देता है, वहां झगड़े भी दिखते हैं, संगत का प्रभाव भी दिखता है। तो हर चीज का एक अलग अलग प्रभाव देखने में आता है। तो जीवन के अंदर संगत के महत्व को अपने जीवन में समझ करके चलें। इसीलिए उस आचार्य ने कहा है, कृत संग सदाचारी, सदाचारी लोगों की हमारे को संगत करनी चाहिए, अच्छे लोगों के बीच में हमारे को बैठना चाहिए और ऐसा हम करेंगे तो हमारा जीवन सुंदर, अच्छा और प्रभावशाली बनेगा। इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है।